संगीत विरासत लेख यूजीसी नेट पीएचडी प्रवेश परीक्षा सहित केंद्र तथा राज्य स्तरीय विभिन्न प्रतियोगी एवं प्रवेश परीक्षाओं हेतु उपयोगी। शीर्षक, भारतीय संगीत परंपरा का उद्भव एवं विकास, शंकर प्रसाद तिवारी। भारतीय संगीत का वर्गीकरण। पिछले लेख में बताया जा चुका है कि क्षेत्रीयता के आधार पर भारतीय संगीत को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। एक, उत्तर भारतीय संगीत या हिंदुस्तानी संगीत तथा दो, दक्षिण भारतीय संगीत या कर्नाटक संगीत। हिंदुस्तानी या उत्तर भारतीय संगीत का अध्ययन एवं भाषाई सुविधा की दृष्टि से तीन प्रमुख भागों में बांटा गया है। एक, शास्त्रीय संगीत, दो, उपशास्त्रीय संगीत तथा तीन, लोकगीत। आगे इनका वर्णन किया जा रहा है। एक, उत्तर भारतीय या हिंदुस्तानी संगीत। क, शास्त्रीय संगीत। शास्त्रीय संगीत एक ऐसी विशिष्ट संगीत विधा है जिसकी रचना, गायन तथा वादन सुनिर्धारित या नियमबद्ध नियमों के अंतर्गत किया जाता है। ज़ाहिर है, इस संगीत विधा को सीखने तथा उसमें पारंगता हासिल करने के लिए लंबे समय तक अभ्यास अर्थात रियाज की आवश्यकता होती है। यद्यपि भारतीय शास्त्रीय संगीत की शुरुआत राजपूत काल में ही हो गई थी, मगर मध्यकाल के मुस्लिम शासकों के काल में ये अधिक व्यवस्थित तथा विकसित हुई। मध्यकाल में भारतीय संगीत पर तुरानी तथा ईरानी प्रभाव के फलस्वरूप शास्त्रीय संगीत का और अधिक परिमार्जित रूप विकसित हुआ और 18वीं सदी में इसका रूप स्थिर हो गया। मध्यकाल में राजपूत राजाओं तथा मुस्लिम शासकों ने शास्त्रीय संगीत की मिश्रित शैलियों के विकास, संरक्षण तथा संवर्धन में विशेष योगदान दिया। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की प्रमुख विधाएँ हैं ध्रुपद अर्थात ध्रुवपद, ख्याल अर्थात ख्याल, धमार, चतुरंग, सादरा, तराना तथा त्रिवट आदि। ध्रुपद को विशुद्ध भारतीय शास्त्रीय संगीत शैली माना गया है, जिसका विकास अकबर के समकालीन ग्वालियर के राजा मानसिंह के समय पंद्रहवीं से सोलहवीं सदी में हुआ। ध्रुपद का अर्थ है अचल या स्थिर तथा ये एक गंभीर तथा कठिन गायन शैली मानी जाती है, जिसे अपनी जटिलता के कारण मर्दाना गायकी के नाम से भी जाना जाता है। ध्रुपद गायन में भक्ति तत्व की प्रधानता रहती है तथा सुर एवं ताल का बेहतरीन समन्वय देखा जाता है। इसे विलंबित गति से शुरू करके धीरे धीरे इसका विस्तार किया जाता है। ध्रुपद गायन शैली के प्रमुख गायक माने जाते हैं तानसेन तथा उनके गुरु हरिदास, मानसिंह, बैजू बावरा, डागर बंधु, गुडेचा बंधु, पंडित राम चतुर मलिक, पंडित सियाराम तिवारी तथा राशिद आलिया।
शास्त्रीय संगीत की एक और विशिष्ट एवं प्रचलित गायन शैली है ख्याल या ख्याल। ख्याल या ख्याल का तात्पर्य कल्पना से है। इस शैली में भारतीय तथा फारसी शैली का मिश्रण पाया जाता है। इस गायकी के विकास, परिशोधन तथा प्रोत्साहन में अमीर खुसरो, हुसैन शाह शर्की, मोहम्मद शाह रंगीला तथा उसके दरबारी गायकों अदारंग जैसे फिरोज खान तथा सदारंग जैसे नियामत खां का विशेष योगदान रहा। ख्याल शैली को ध्रुपद की अगली कड़ी या पूरक के रूप में देखा जा सकता है, क्योंकि ध्रुपद गायन के सापेक्ष ख्याल में स्वर विस्तार तथा कल्पना को छूट प्रदान की गई है, अर्थात ख्याल को ध्रुपद के आगे की स्वरों की मुक्त उड़ान कहा जा सकता है। अमीर खुसरो को शास्त्रीय संगीत की तराना गायन शैली का जनक भी माना जाता है। कर्नाटक संगीत में इसे थिल्लाना शैली के समकक्ष रखा जाता है। ख उपशास्त्रीय संगीत। उपशास्त्रीय संगीत में यद्यपि प्राथमिक या बुनियादी तौर पर स्वरों व रागों का पालन किया जाता है, मगर एक सीमा के बाद आप इनकी मौलिकता को बरकरार रखते हुए मनचाहा रूप देने के लिए स्वतंत्र रहते हैं, यानी इसमें मौलिकता तथा उदारता का बेहतर समन्वय होता है। शायद इसीलिए उपशास्त्रीय संगीत में स्वर या राग, ताल तथा लय को लेकर अधिक मधुरता एवं शोखी अर्थात स्वच्छंदता देखी जाती है। उपशास्त्रीय संगीत की प्रमुख गायन शैलियाँ हैं ठुमरी, टप्पा, दादरा, कजरी, चैती तथा गज़ल इत्यादि। उपशास्त्रीय गायन में ठुमरी तथा गज़ल को काफ़ी लोकप्रियता हासिल है। वास्तव में जिस प्रकार ध्रुपद की कठिनता को कम करने के लिए ख्याल या ख्याल का विकास हुआ, ठीक उसी प्रकार ख्याल की गंभीरता को कम करने या सरल बनाने के लिए ठुमरी शैली का विकास हुआ। यद्यपि ठुमरी शैली मध्यकाल में भी असंगठित या अनियोजित किसी न किसी रूप में अवश्य मौजूद रही, मगर इसका यथोचित व व्यवस्थित विकास लखनऊ के नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में विशेष रूप से वर्ष अठारह से अठारह सौ छप्पन के दौरान हुआ। उस्ताद सादिक अली खां को व्यवस्थित ठुमरी शैली का जनक माना जाता है। वास्तव में ठुमरी ने संगीत की काव्यमय अनुभूतियों को और अधिक सरस, कर्णप्रिय तथा व्यावहारिक बनाया। अवध का कथक नृत्य ठुमरी गायन से विशेष रूप से संबंधित रहा तथा अवध के नवाब वाजिद अली शाह इसके प्रमुख संरक्षणकर्ता माने जाते हैं। अधिकांश ठुमरी गायक पिया उपनाम का प्रयोग करते हैं। प्रमुख ठुमरी लेखक हैं तवक्कुल हुसैन खां अर्थात सनद पिया, नजर अली अर्थात नजर पिया तथा कल्ले खां अर्थात सरस पिया तथा प्रमुख ठुमरी गायक हैं राजकुमार गणपतराव ग्वालियर, सिद्धेश्वरी देवी बनारस तथा गिरिजा देवी इत्यादि।
इसी क्रम में अवध के नवाब आसफुद्दौला के दरबार में रहने वाले पंजाबी लोक गायक मियाँ शौरी ने शास्त्रीय संगीत की विशेषताएँ मिलाकर संगीत की टप्पा शैली का विकास किया। इसी प्रकार उपशास्त्रीय संगीत की गज़ल तथा कव्वाली शैलियों का भी विकास हुआ। गजलों का सल्तनत काल में समुचित विकास हुआ तो कव्वालियों को मुगल शासन काल में विशेष लोकप्रियता हासिल हुई और आज भी ये काफ़ी लोकप्रिय हैं। प्रेमी या अपनी चाह वाली किसी प्रिय वस्तु के साथ संगीत में बातचीत की शैली, गज़ल शैली तथा प्रेमी की जब ईश्वर के साथ संगीत में बातचीत या संवाद होता है तो ये शैली कव्वाली कहलाती है। गज़ल तथा कव्वाली में एक प्रमुख अंतर यह है कि गज़ल गायन में जहाँ एकल या युगल गायन को अधिक वरीयता दी जाती है, वहीं कव्वाली में समूह गायन को वरीयता दी जाती है। गज़ल में पहला शेर अर्थात दो लाइनों की तुकबंदी को मल्ला तथा अंतिम शेर को भक्ता कहा जाता है। कव्वाली में सामूहिक गायन, सूफियाना गायन तथा सवाल जवाब का तरीका भी अपनाया जाता है। पृष्ठ संख्या 107। गौ लोकगीत या लोक संगीत। लोक संगीत प्राचीन काल से ही भारतीय सभ्यता और संस्कृति का अभिन्न अंग रहा है और विभिन्न क्षेत्रों की संस्कृति के अनुसार इसकी विविधतापूर्ण तथा समृद्ध परंपरा रही है। इस संगीत की सबसे बड़ी तीन विशेषताएँ, एक, अधिकाधिक सामाजिक भागीदारी, दो, दुखद या सुखद तथा सामान्य सभी अवसरों पर गायन तथा तीन, संगीत के जटिल नियमों से मुक्त वास्तव में किसी भी समाज या संस्कृति के लोक जीवन पर आधारित संगीत शैली ही लोक संगीत कहलाती है। लोक संगीत के प्रमुख उदाहरण हैं, पहला, बच्चे के जन्म पर गाए जाने वाले गीत सोहर हिलौनो कोहबर समुस बनी। दूसरा, विवाहोत्सव पर गाए जाने वाले गीत घोड़ी बन्ना मांडवा भात विरहा गारी तथा तीसरा, फसली त्योहार तथा ऋतुओं के अवसर पर गाए जाने वाले गीत जैसे फाग गीत, चौताल, डेढ़ताल, तीनताल, देलवैया, उलारा, चहका, चैती, लेज, सूमर व कबीर आदि तथा अवधि तथा भोजपुरी में प्रचलित पावस गीत कजली या कजरी। उत्तर भारत के विभिन्न राज्यों एवं क्षेत्रों में उनकी सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक परंपराओं के मुताबिक विविध प्रकार के लोकगीत प्रचलित हैं। मसलन राजस्थान के प्रमुख लोकगीत हैं झाडुली कामण, धुड़ला पनिहारी, ढोला मारू, रादुहा तथा गाथा गीत जैसे लोरिकायन, नयका बंजारा, विजमेल, सलहेस तथा दीना भद्री आदि। इसी प्रकार ब्रज, आगरा, मथुरा, अलीगढ़, बरेली, बदायूं तथा इटावा आदि क्षेत्रों में प्रचलित लोकगीत हैं सोभर या सोहर, ननद भावज, सगाई, पीली चिट्ठी, लगुन, रतजगे, देवी गीत, जाहर गीत, एकादशी गीत, बसंत गीत, देवी ठान, श्रावण गीत, होली गीत, पंवारे, बहुला, सरमन ढोला, मदारी ढोला, हिरनावती, रामकृष्ण भक्ति गीत, माधव गीत, टेसु मांझी गीत, पुरहे के गीत तथा तीर्थों के गीत आदि रोहिलखंड अर्थात बरेली, रामपुर, बदायूं तथा अलीगढ़ जनपद के प्रसिद्ध लोकगीत हैं। चार बैत या चरबैत्य ढोला, मारू का गौना तथा आल्हा छत्तीसगढ़ के प्रचलित गीत हैं। देवी गीत, बारहमासा, भोजली गीत, ददरिया, डंडा गीत, होली गीत, गहिरा गीत, बांस गीत, मंडप गान, छैला, सोहर, भोजली, डंडा गीत तथा महिरा गीत आदि। अवधि अर्थात लखनऊ, फैजाबाद, मिर्जापुर, भदोही तथा भोजपुरी भाषाई क्षेत्र अर्थात वाराणसी, गोरखपुर, आरा, बलिया, गाजीपुर, देवरिया, बस्ती आदि क्षेत्र में गाए जाने वाले प्रमुख लोकगीत हैं विरहा गीत या पितमा अर्थात वीर व श्रृंगार रस की प्रधानता, चनैनी नौवा इक्कड़, मलहिया, गंगा गीत, बजरवा, नयकवा, देवी गीत, मेला गीत, तीर्थयात्रा गीत, जंतसार, निर्वाही अर्थात निराई गीत, कजली, होली, चैती, बारहमासा, टुनमुनिया, झूमर, झूला गीत, लोरिकी, विजयमल, सोरठी, शीत बसंत, जरेवा परेवा, लोरियाँ, लचौरियों, मनोरा झूमक तथा विदेसिया इत्यादि। इसी प्रकार बुंदेलखंडी के कुछ प्रमुख लोक संगीत हैं फाग, ब्रजगीत, सगुन चिरैया, ब्याह गीत, सोहर, देवी गीत या देवगान, मेला गीत, होली गीत तथा स्थानीय नामकों की वीरता जैसे आल्हा उदल, छत्रसाल, हरदौल, झांसी की रानी, अहिल्याबाई इत्यादि पर आधारित वीर गाथाएँ बुंदेली लोकगीतों के व्यापक क्षेत्र हैं। उत्तर प्रदेश के झांसी, जालौन, बांदा तथा हमीरपुर जिलों से लेकर मध्य प्रदेश के सागर, जबलपुर, ललितपुर, ग्वालियर, छतरपुर, पन्ना, मंडला, होशंगाबाद तथा भोपाल जिलों में गाए जाते हैं। बुंदेली की ही तरह मैथिली लोकगीत भी काफी बड़े क्षेत्र में गाए जाते हैं। ये गीत मुख्यतः बिहार राज्य के चंपारण, दरभंगा, मुंगेर, भागलपुर, मुजफ्फरपुर तथा पूर्णिया आदि जिलों में गाए जाते हैं। प्रमुख मैथिली लोकगीत हैं सोहर, समरी, नचारी, समदाउनी, वरगमनी, फाग, चैतावर, मलार, मधुश्रावणी, छठ गीत, झूमर, तिरहुती, बटगमनी अर्थात सजनी, श्याम चकेवा तथा जट जटिन आदि। उत्तराखंड के गढ़वाल मंडल अर्थात चमोली, रुद्रप्रयाग, टिहरी, उत्तरकाशी तथा पौड़ी जनपद तथा कुमाऊं मंडल अर्थात अल्मोड़ा, नैनीताल, पिथौरागढ़, बागेश्वर आदि में उत्तराखंडी लोक गीतों की प्राचीन काल से ही समृद्ध परंपरा रही है। गढ़वाल मंडल में इन गीतों को गढ़वाली गीत तथा कुमाऊं मंडल में कुमाऊनी गीत के नाम से जाना जाता है। प्रमुख उत्तराखंडी लोकगीत हैं मांगल, ऋतुरेण, झोला चांचरी, झुमैला, भगनौला, जागर, भड़गीत, चैती गीत, दिवाली गीत, भड़गीत, राजुला मालूसाही, यक्षगान, मारदा या भोटिया गान तथा पांडव नृत्य आदि।
लोक संगीत के रूप में एक विशिष्ट संगीत शैली का नाम है रविंद्र संगीत। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा विकसित इस संगीत शैली में भारतीय शास्त्रीय संगीत तथा बंगाल के पारंपरिक लोक संगीत का अच्छा सम्मिश्रण किया गया है। गायन की इस शैली में रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा 2230 गीतों की रचना की गई है, जो भारत तथा बांग्ला संगीत व साहित्य की महत्वपूर्ण विरासत है। टैगोर के गीतों में सौंदर्य, श्रृंगार, सौम्यता, गंभीरता तथा संवेदना का अच्छा समन्वय देखा गया है। पारंपरिक गायन के अलावा बांग्ला तथा हिंदी सिनेमा में भी रविंद्र संगीत का प्रयोग किया गया। भारतीय संगीत शैली के कुछ प्रमुख आधुनिक गायक एक सारणी दी गई है। सारणी के एक ओर संगीत शैली और दूसरी ओर गायकों के नाम दिए गए हैं। संगीत शैली हिंदुस्तानी संगीत गायक पंडित भीमसेन जोशी, जिन्हें भारत रत्न से अलंकृत भी किया गया है। हीराबाई वरोडकर, मल्लिकार्जुन मंसूर। संगीत शैली कर्नाटक संगीत या दक्षिण भारतीय संगीत। गायक श्रीनिवास अय्यर, पालघाट राम, रामानुज अयंगर, विश्वनाथ अय्यर, दक्षिणमूर्ति पिल्लई, एम एस सुब्बुलक्ष्मी, भारत रत्न से अलंकृत। संगीत शैली गजल गायकी। गायक गुलाम अली, तलत महमूद, तलत अजीज, मेहंदी हसन, नुसरत फतेह अली खान, जगजीत सिंह, भूपेंद्र, के एल सहगल, मल्लिका पुखराज, पीनाज मसानी, बेगम अख्तर, पंकज उदास आदि। संगीत शैली पंडवानी शैली। गायक तीजन बाई, ऋतु शर्मा। सारणी समाप्त। संगीत के प्रमुख वाद्य तथा उनके प्रसिद्ध आधुनिक वादक एक सारणी के रूप में दर्शाए गए हैं। सारणी के एक ओर वाद्य यंत्र और दूसरी ओर उनके वादकों के नाम दिए गए हैं। सारणी इस प्रकार है। वाद्य यंत्र सितार, वादक मुश्ताक जली, पंडित रविशंकर, भारत रत्न से अलंकृत। विलायत खान, मणिलाल नाग, निशात खान, बुद्धादित्य मुखर्जी, शुजात हुसैन, जया विश्वास तथा शशि मोहन भट्ट आदि। वाद्य यंत्र वायलिन, वादक एल सुब्रमण्यम, शिशिर कनाधर, विष्णु गोविंद जोग, लालगुड़ी जयरामन, बालमुरली कृष्णन। वाद्य यंत्र सरोज, वादक ब्रजनारायण, उस्ताद अलाउद्दीन खान, उस्ताद अली अकबर खान, अमजद अली खान, अशोक कुमार राय तथा चंदन राय आदि। वाद्य यंत्र शहनाई, वादक उस्ताद बिस्मिल्ला खान, भारत रत्न प्राप्तकर्ता शैलेश भागवत, हरि सिंह, अनंतलाल, जगन्नाथ आदि।
वाद्ययंत्र सारंगी, वादक पंडित राजनारायण अरुणा काले, संतोष मिश्रा, आशिक अली खां, ध्रुव घोष, अरुणा घोष, रमजान खान तथा साबरी खान आदि। वाद्ययंत्र वीणा, वादक रमेश प्रेम, एस बालाचंद्रन, कल्याण कृष्ण, असद अली तथा ब्रह्मस्वरूप सिंह आदि। वाद्ययंत्र हारमोनियम, वादक महमूद धौलपुरी, रविंद्र तलेगांवकर, अप्पा जुलगांवकर तथा बासंती मापसेकर आदि। वाद्ययंत्र संतूर, वादक पंडित शिव कुमार शर्मा, भजन सोपोरी, तरुण भट्टाचार्य आदि। वाद्ययंत्र बांसुरी, वादक पन्नालाल घोष, हरिप्रसाद चौरसिया, विजय राघव राय, देवेंद्र मुक्तेश्वर, रघुनाथ सेठ, प्रकाश वडेरा, राजेंद्र प्रसन्ना तथा प्रकाश सक्सेना आदि। वाद्ययंत्र गिटार, वादक विश्वमोहन भट्ट, श्रीकृष्ण नलिन मजूमदार, ब्रजभूषण कावरा तथा केशव तलेगांवकर आदि। वाद्ययंत्र तबला, वादक उस्ताद अल्लाह रखा खां, पंडित सामता प्रसाद, गुदई महाराज, अंबिका प्रसाद, लतीफ खान, जाकिर हुसैन आदि। वाद्ययंत्र पखावज, वादक इंद्रलाल राणा, प्रेम बल्लभ, गोपाल दास, ब्रज रमणलाल, रमाकांत पाठक तथा तेज प्रकाश तुलसी आदि। वाद्ययंत्र जलतरंग, वादक जगदीश मोहन, रामस्वरूप प्रभाकर तथा घासीराम निर्मल आदि। वाद्ययंत्र अन्य यंत्र, वादक पालधर रंग, मृदंग, नीरू स्वामी पिल्लई नादस्वरम, अलाउद्दीन खान इसराज तथा गौरी शंकर रामकृष्ण तथा एम वी सोलपुरकर क्लेरियोनेट। सारिणी समाप्त। पृष्ठ संख्या 108। हिंदुस्तानी या उत्तर भारतीय संगीत के प्रमुख घराने एक सारिणी के रूप में इसे दर्शाया गया है। सारिणी के तीन भाग हैं। पहले भाग का शीर्षक है घराने का नाम, दूसरे भाग का शीर्षक है संगीत शैली और तीसरे भाग का शीर्षक है प्रमुख गायक। सारिणी इस प्रकार है। घराने का नाम दिल्ली घराना, संगीत शैली ख्याल या ख्याल गायकी, प्रमुख गायक गुरुमिया अफजल उर्फ गुलाम हुसैन संस्थापक तथा तवारस खान। घराने का नाम किराना या कैराना घराना, संगीत शैली ख्याल गायकी, प्रमुख गायक उस्ताद बंदे अली खान संस्थापक तथा उस्ताद अब्दुल करीम खान। घराने का नाम ग्वालियर घराना, संगीत शैली ध्रुपद ख्याल, ठुमरी, ठप्पा तथा तराना गायन। प्रमुख गायक राम तन्ना मिश्र संस्थापक तानसेन अर्थात रामतनु पांडे तथा विलास खान।
घराने का नाम जयपुर घराना, संगीत शैली राग परज, टकसुहा, सिंदूर बसंती तथा मल्हार। प्रमुख गायक मल्लिकार्जुन मंसूर, बाल गंधर्व, मोगुबाई कुर्डीकर तथा बरकतुल्ला खान। घराने का नाम पटियाला घराना, संगीत शैली ख्याल गज़ल कव्वाली। प्रमुख गायक उस्ताद फैयाज खान। घराने का नाम बनारस घराना, संगीत शैली ध्रुपद ख्याल ठुमरी तराना बहार मल्हार। प्रमुख गायक पंडित राम सहाय, संस्थापक शारदा सहाय, राजन मिश्र, किशन महाराज तथा सामता प्रसाद, सिद्धेश्वरी देवी, गिरिजा देवी तथा साजन मिश्र। घराने का नाम सहसवान रामपुर घराना, संगीत शैली ध्रुपद ख्याल टप्पा। प्रमुख गायक कुतुबुद्दौला शाहबुद्दौला, संस्थापक महबूब हुसैन खां, अली हुसैन, मोहम्मद हुसैन, इनायत हुसैन, मुश्ताक हुसैन खां, हफीज अहमद खां, गुलाम हुसैन खां तथा राशिद हुसैन। घराने का नाम मेवाती घराना, संगीत शैली ध्रुपद ख्याल तराना। प्रमुख गायक पंडित जसराज। घराने का नाम इंदौर घराना, संगीत शैली ख्याल गज़ल कव्वाली। प्रमुख गायक उस्ताद रजब अली खां, पंडित अमरनाथ, उस्ताद अमीर खां। सारणी समाप्त। दो, कर्नाटक संगीत अर्थात दक्षिण भारतीय संगीत। दक्षिण भारत में प्रचलित संगीत शैली को कर्नाटक संगीत कहते हैं। कहीं कहीं पर इसे कन्नड़ संगीत के नाम से भी उल्लिखित किया जाता है। वैसे तमिल भाषा में कर्नाटक शब्द से आशय है प्राचीन, पारंपरिक तथा शुद्ध। कर्नाटक शब्द का पहले पहल प्रयोग मतंग की रचना वृहद देशी में मिलता है। नान्यदेव द्वारा रचित भरत वर्तिका में भी कर्नाटक शब्द प्रयुक्त हुआ है। कर्नाटक संगीत को विशुद्ध भारतीय संगीत कहा जा सकता है क्योंकि वो आज भी अपने प्राचीन, पारंपरिक तथा मूल रूप में मौजूद है और इस पर किसी भी प्रकार से तुर्की, अरबी, फारसी या पश्चिमी संगीत शैली का प्रभाव देखने को नहीं मिलता। इस संगीत शैली में स्थानीय तथा पारंपरिक रागों के साथ तमिल, तेलुगु तथा कन्नड़ भाषाओं में रचनाएँ लिखी गईं। कर्नाटक संगीत शैली को संगठित तथा व्यवस्थित करने में पुरंदरदास नामक संगीत शास्त्री का विशेष योगदान रहा। इसी कारण इन्हें कर्नाटक संगीत का जनक, पितामह तथा नारदावतारी भी कहा जाता है। वर्ष 1750 से 1850 के बीच तिरुवरूर में रहने वाले संगीत की त्रिमूर्ति त्यागराज मुथुस्वामी तथा श्यामा शास्त्री ने कर्नाटक संगीत को कलात्मक दृष्टि से उत्कृष्टता प्रदान करने में बेहद महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जबकि चौदहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी के दौरान विद्यारण्य, रागामात्य तथा विट्ठल जैसे विद्वानों ने कर्नाटक संगीत को लोकप्रिय बनाने में विशेष योगदान दिया।
इन संगीत विशेषज्ञों द्वारा कई रागों में संगीत रचनाएँ रची गईं, जिनमें अधिकांशतः भक्तिभाव का समावेश देखने को मिलता है और अधिकांश रचनाएँ देवी मीनाक्षी, भगवान सुब्रमण्यम, वेंकटेश्वर, शिव तथा राम को समर्पित हैं। श्रावणकोर के राजा स्वाति थिरुनल अर्थात पेरुमल 1813 से 1846 को कर्नाटक संगीत के संरक्षण तथा विकास में विशेष योगदान रहा। उन्होंने कर्नाटक शैली में कई कृतियों, वर्णम, पद्मों और जावालियों की रचना की। पदम एवं जावली सुगम संगीत की श्रेणी में आते हैं। पदम से आशय है ईश्वर तक पहुँचने का प्रेम मार्ग। कर्नाटक संगीत की अधिकांश रचनाओं के प्रमुखतया तीन अंग हैं, पल्लवी, अनुपल्लवी तथा चरण। पल्लवी रचना का मुख्य भाग है, अनुपल्लवी दूसरा भाग तथा चरण अंत में आता है। कुछ रचनाओं में अनुपल्लवी को छोड़ भी दिया जाता है। हिंदुस्तानी शैली में रागों को जिस प्रकार ठाठों में बांटा गया है, कर्नाटक संगीत में उसी प्रकार बहत्तर मेल अर्थात मलाकार्त बनाई गई हैं। पृष्ठ संख्या 109।